हो जी, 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 हाँ सवाल पूछे भईया, महराश्ट्र, मुख्य मंत्री जी को हमारा नमस्कार, नमस्के, प्रदान मंत्री जी, मैं सीए अजे दवे हूँ, मुंबई मदे आपला स्वागता है, धन्यवाद, एक धन्यवाद देना चाहता हूँ, पहले आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ, आपने जो उद्योग और अर्टत अंतर विवस्ता के लिए जो कानून और इंकम डिस्क्लोजर स्कीम से लेके, बैंकरप्सी कोड, सब से आज भारतिय उद्योग को एक नियमबत तरीके से प्रगती करने की सुविदा हो गई है, और पूरे देश के चार्टर अकाउंटन्स को भी, इस कानूनी विवस्ता में बदलाव लाने से जो क्लैरीटी आई है उद्योगों को, आज सारे चार्टर अकाउंटन्स को एक चौकिदार के रूप में सेवा करने में सुविदा भी मिल गई है, तो धन्यवाद, प्रशन सर, सर, हमारा प्रशन ये है, सर, बाला कोट में जो आपने करके दिखाया, वो गजब हो गया और सबका सीना गर्व से फूल गया है, मित्र, परिवार, सबको एक गर्व की भावना है, और पूरे देश में आज एक ऐसा लग रहा है, कि सालों बाल किसी ने भारत का दम दिखाया सर, मेरा प्रशन है, थोड़ा व्यक्तिकत होगा आप एक तरीके से, सर, दो चीज़ बताईए, पहला, आपको ये फैसला लेने में ताकत, प्रेणा कहां से मिली, और दूसरा, आपके मन में क्या ये विचार आया, एक शण के लिए भी, कि यदि इस ओपरेशन में कोई चू दवे जी, एक तो, दवे जी आपने अपना बात की शुरुवात में किया, कि बाला कोट मैंने किया, जी नहीं, बाला कोट मैंने नहीं किया है, देश के जवानों ने किया है, हमारे सुरक्षाबलों ने किया है, और ये सबसे पहले, हम सब की तरफ से उनको सेल्यूट, जहां तक निरने का सवाल है, देखिए, इस देश में आपने धेर सारे प्रधान मंत्री या देखे हैं, या उनके विशे में सुना है, और कई लोग उस समय भी जब 2014 का चुना हुथा, प्रधान मंत्री की कतार में खड़े थे, आज लाइन थोड़ी लंबी हो गई है, अगर मोधी अपने राजनितिक भविश्य का सोचता, ऐसा होता तो ऐसा होता, ऐसा होता तो ऐसा होता, तो वो मोधी नहीं होता, अगर यही राजनितिक पैंतरे बाजी से देश चलाना होता, नफा नुक्षान का हिसाब करके देश चलाना होता, अपने राजनीतिक हीत अपनी राजनीतिक भलाई उसी को ले करके अगर नेड़े करने होते हैं तो मोदी की इस देश में प्रधान मंत्री मन्नी की कोई जरूरत नहीं थे बहुत सारे लोग हैं 77 तक चलाया है मेरे जैसे रेक्टिक क्या जरूरत है और इसलिए मेरे लिए देश सबसे उपर होता है कि सबासो करोर देश वासी मेरे लिए सब चे उपर होते हैं और मेरा है क्या आगे पीज़े कोई चिंता नहीं रठी है दूसरा मुझ जैसे राष्टिय राजनीती में अंजान वेक्ति को तीस साल के बाद देश की जनता ने पुर्ण बहुमत दिया है हमारे राजनीतिक दलों को भी पता नहीं है यह दुर्पा क्या है पूर्ण बहुमत वाली सरकार यह अपने आप में देश के लिए बहुत महत्वपुन होती है बहुत बड़ी ताकत होती है आज दुनिया में भी हिंदुस्तान की बात सुनाई देती है उसका करण मोदी है उससे ज़्यादा यह पूर्ण बहुमत की सरकार है दुनिया का कोई नेता दुनिया का कोई नेता है जब मिट से हाथ मिलाता है या गले लगता है गले पढ़ता नहीं है तो उसको मोदी नहीं दिखता है पूर्ण बहुमत वाली सरकार उसके माध्यम से सवा सो करोड हिंदुस्तानी दिखते हैं और तब जाकर के बराबरी की बात होती है तीसरी बात ये ये निर्णाय ये निर्णाय मैं इसलिए कर पाया मुझे मेरी सेना पर भरोसा है उन्हें छूट दे पाया इसलिका कारण ये मुझे उनकी डिसिप्रिन में भरोसा है कि वो कभी बैसा काम कभी नहीं करेंगे जिसके कारण मेरे देश को नीचा देखने की नौबत आये इसलिए इसलिए उनके सामर्थ पर भरोसा और उनके डिसिप्लीन पर विस्वास इसके कारण उनके भरो हाथ में इतना बड़ा निर्ड़े देने की मुझे में ताकर थे अब इसके पीछे मेरे मेरी मेरा मेरे विचार प्रक्रिया क्या है हो सकता है साथ दवे यही जानना चाहते हो देखिए ये आतंग बात से हम 40 साल से पुड़ी थे है कोने पाप करता है सारी दुनिया को पता है रिमोट कंट्रोल कहा है सबको मालूम है आतंग बातियों के आका कहां बैट रहे है सबको मालूम है और वे आए मारे चले जाए मुंबई में आए अनेक लोगों को मार के चले जाए पूरी में आए अब मुझे पताईए हमारे सेना के जवान रोड लड रहे हैं थोड़ा दो पता चलेगी इस कौने में है तो कौन चाते हैं और सुबे टीवी चालो कर दो पता चल रहा है गहां वाई चल रही है गोलिया वो हिम्मत के साथ कर रहे हैं लेकिन ये कब तक चलेगा और तब मैंने तैक किया कि अब ये जहां से कंट्रोल होता है खेल वहीं खेला जाएगा अब मैदान उन्हीं का होगा मैदान उन्हीं का होगा और आतंगवात और मुझे सबसे बड़ी बात कभी कभी है हमारे देशे भी कुछ बड़े बुद्धिवान लोग जो चर्चा करते हैं मुझे बड़ी सर्मीन की होती है कि उनको हो क्या गया है आखिर पाकिस्तान बाला कोड की घटना उसके बात भी उसके तरह अभी भी उनके एर स्पेस शायद अब खोलना शुरू किया है डेड़ महीना हो गया अब उनको लगा है साथ मोधी चुनाओं में बीजी हो गया तो साथ कुछ करेगा नहीं मेरे लिए चुनाओं प्राइवरिटी नहीं है जी देश प्राइवरिटी है देखे पाकिस्तान की बड़ी मुसिबत है पाकिस्तान की बड़ी मुसिबत है कि अगर वो कहे हां बाला कोट में कुछ हुआ था तो इसका मतलब स्विकार करना पड़ेगा उनको यहां टर्रिस्टों का कैम चलता था हाँ आज को दुनिया को कहते आए हैं हमारीयां कुछ नहीं है हमने ऐसी जगार पर बार कर दिया कि अब उनको उसको चुपा है छुपा रहता ही बनता नहीं आपने देखाएं यह वागर किस जाने नहीं देखें और आमें कुछ लोग बताते हैं कि फिर से उस सारे इलाके क reconstruction किया जा रहा है और उसको एक ऐसा रूप दिया जा रहा है वहां बैचों का school चल रहा है ताकि दुनिया को ले जा करके दिखाये जाए कि वहां कभी terrorist camp था ही नहीं लेकिन आप वह ऐसी जगा पे बार हुआ है इसके कारण के सित्र हो चुका है कि पाकिस्तान में terrorist camp चलते थे और इसी ने पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा परिशारी कितने लोग मरें उससे नहीं है वो तो प्रॉब्लेम बहुत स्वाल कर देते हैं कि उनके परिशानी इस बात की है कि इससे थप्पा पक्का लग रहा है कि टर्रिस्टों का camp यहां चलता था और दुर्बा क्या है कि हमारे देश के मोधी को गाली देने में जो उत्साई लोग है वो